हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको 38 साइज़ का princess cut boat neck blouse का कटिंग का वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। यहाँ पर मैं आपको फ्रंट पार्ट की कटिंग और स्टिचिंग बताऊँगी। तो देखिए, यहाँ पर हमने अस्तर के फैब्रिक को इस तरीके से फोल्ड करके रखा हुआ है और टोटल लेंथ लेनी है साढ़े चौदह इंच। ठीक है, ये फ्रंट पार्ट है और हम इसे बैक ओपन पर बनाएँगे। ठीक है, और यहाँ पर देखिए तेरह इंच तैयार ब्लाउज़ की लंबाई है, तो इसमें हमने एक इंच प्लस किया है, हाफ इंच प्रिंसेस कट की कटिंग के लिए प्लस किया हुआ है। तो टोटल लेंथ लेनी है यहाँ पर साढ़े चौदह इंच। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं ब्लाउज़ की। और एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लें आप। शोल्डर के लिए मार्किंग करें, थर्टी एट में शोल्डर लेनी है आपको साढ़े सात इंच और आर्महोल्स लेंगे सात इंच। इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लें इसे। ये शोल्डर वाली मार्किंग है और ये आर्महोल्स के लिए। अब हम यहाँ से चेस्ट के लिए मार्किंग करेंगे तो यहाँ पर अड़तीस चेस्ट का ये ब्लाउज़ है, तो अड़तीस का चौथा भाग हमें यहाँ पर लेना है, तो हम लेंगे यहाँ पर साढ़े नौ इंच और इस तरीके से आर्म होल्स की गोलाई कर देंगे। कमर के लिए कमर बत्तीस है तो बत्तीस का चौथा भाग लेंगे हम आठ इंच और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे और इसे एक लाइन ड्रॉ करके इस तरीके से मिला देंगे। मार्जिन आप अपने अकॉर्डिंग भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए आर्महोल्स की तरफ से एक इंच और नीचे कमर की तरफ से दो इंच एक्स्ट्रा लेना है हमें प्रिंसेस कट की कटिंग के लिए। तो इतना हमने मार्जिन के अलावा इतना एक्स्ट्रा लिया हुआ है। अब हम यहाँ पर प्रिंसेस कट की कटिंग के लिए मार्किंग करेंगे। तो देखिए, अगर आप फ्रंट ओपन बनाते हैं तो हाफ इंच छोड़ के मार्किंग करनी होती है आपको सारे ही मेजरमेंट। तो हम यहाँ पर बैक ओपन बना रहे हैं तो विड्थ में मैंने लिया है यहाँ पर साढ़े तीन इंच, टक्स पॉइंट के लिए लिया है साढ़े दस इंच और इसे एक लाइन ड्रॉ करके सीधा कर दें और इसे आर्महोल्स की तरफ इस तरीके से मिला देना है। हाफ इंच शोल्डर डाउन के लिए मार्किंग करेंगे। यहाँ पर लेना है हमें वन पॉइंट सेवन फाइव और ऊपर से लेंगे टू इंच, दो इंच ऊपर से लिया है और इस तरीके इस तरीके से मिला देना है हमें। शेप दे दें इस तरीके से। हाफ इंच ऊपर की तरफ लेना है यहाँ पर। तो ये मार्किंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे कट कर देंगे। इस तरीके से आपको इसे कट कर देना है।
तो देखिए यहाँ पर हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे मेन फैब्रिक पर भी कट कर लेंगे। इससे पहले मैं नेक के लिए बता देती हूँ, मार्किंग आपको साढ़े चार इंच पे विड्थ में मार्किंग की है मैंने। अगर आप थोड़ी ब्रॉडनेस कम रखना चाहते हैं तो आप चार इंच भी ले सकते हैं। तो इसे मैंने मेन फैब्रिक पर भी कट कर लिया है। अब मैं इसकी कटिंग बुकरम पे करूँगी नेक के लिए। तो देखिए आपको इस तरीके से मार्किंग करनी है। साढ़े चार इंच पे एक मार्किंग करेंगे हम नेक की विड्थ के लिए और चार इंच पे लेंथ लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे इस तरीके से। और इसे यहाँ पर राउंड शेप दे देना है बोट नेक का। एक इंच या हाफ़ इंच मार्जिन आप एक्स्ट्रा लेकर इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर दें और इसे कट कर लें। ये बिना चिपकाने वाला बुकरम है तो हम इसे एक्स्ट्रा कपड़े पर अटैच कर लेंगे सिलाई लगाकर। अगर आपके पास चिपकाने वाली पेस्टिंग होती है तो आप उसे प्रेस से अच्छी तरीके से एक्स्ट्रा कपड़े पर चिपका लें। अब हम स्टिचिंग करेंगे तो स्टिचिंग के लिए दोनों ही पार्ट को इस तरीके से रखें और इसे अस्तर के साथ अटैच कर लें। तो हमने यहाँ पर इसे अटैच कर लिया है। एक्स्ट्रा कपड़े को जो निकल रहा है उसे हम कट कर देंगे। सेम इसी तरीके से दूसरा वाला पार्ट भी रेडी कर लें आप। अब ये हमारा फ्रंट पार्ट है तो इसके ऊपर भी अस्तर को इस तरीके से रखकर आपको अटैच कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आप किसी और साइज़ का Boat Neck Blouse बनाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में चेस्ट साइज़ आप बता सकते हैं। उसके अकॉर्डिंग मैं आपको मेज़रमेंट बता दूँगी कि किस साइज़ में आपको कितना शोल्डर, आर्मोल्स और गला चौड़ाई लेनी होती है। तो आप चेस्ट साइज़ ज़रूर मुझे बताएँ, उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको मेज़रमेंट बता पाऊँगी। और भी मेरे चैनल पर काफ़ी सारे Boat Neck Blouse के वीडियोस अपलोड हैं, आप वो भी देखें। और फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को लाइक आप ज़रूर कीजिएगा क्योंकि मैं बहुत ही ईजी तरीका लेकर आती हूँ आपके लिए कटिंग और स्टिचिंग का। तो देखिए यहाँ पर हमने सेंटर में कट भी लगा लिया है नेक को अटैच करने के लिए। अब हम अपना साइड से प्रिंसेस कट का पार्ट अटैच कर देंगे। तो ये पार्ट हमें नीचे से अटैच करना है, ऊपर कम ज़्यादा होता है तो आपको कपड़े को खींच के नहीं बैठाना है, उसे हम कटिंग करके एक्स्ट्रा कपड़े को निकाल देते हैं क्योंकि थोड़ा सा पार्ट्स हमारा ऊपर नीचे होता ही है जब हम प्रिंसेस कट का पार्ट अटैच करते हैं तो।
तो इस पर आपको डबल सिलाई ले लेनी है। एक पार्ट हमने अटैच कर दिया है, अब दूसरी तरफ़ का पार्ट भी हम अटैच कर देंगे। इस पार्ट को अटैच करते टाइम आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि बीच में कोई भी सल ना आए। तो देखिए हमने दोनों ही पार्ट्स अटैच कर दिए हैं यहाँ पर। अब हमें एक टक्स बीच में भी देना है यहाँ पर तो हम यहाँ से ऊपर से मार्किंग कर लेंगे। देखिए अब हमें यहाँ पर एक सेंटर प्लेट्स लेनी है तो उसके लिए सेंटर में कट करना है और ऊपर से 10 इंच पे आपको एक मार्किंग कर लेनी है और ढाई इंच इस तरफ़ से और ढाई इंच इस तरफ़ से ले लेना है इस तरीके से। और एक सिलाई आप इस तरीके से लगा लें ताकि अस्तर का फैब्रिक और मेन फैब्रिक आपस में चिपक जाए। और अब आप एक प्लेट्स डाल दें यहाँ पर। तो इसमें भी फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है। तो इस तरीके से हमने एक सेंटर प्लेट्स डाल ली है यहाँ पर। अब हमने एक्स्ट्रा कपड़े के ऊपर अपने नेक को अटैच कर लेना है। उससे पहले आप नेक की चौड़ाई नाप लें और इसे इस तरीके से सिलाई लगाकर अटैच कर लें। अब इसे साइड से फोल्ड कर देना है आपको। साइड से हमने फोल्ड कर लिया है। अब अब इस नेक का सेंटर निकाल लेंगे तो सेंटर में कट कर लिया है और मार्किंग कर ली है मैंने। अब हम इसे अपने ब्लाउज़ पर अटैच कर लेंगे तो ब्लाउज़ पे भी हमने सेंटर मार्किंग की हुई है तो इसे यहाँ पर सिलाई लगाकर अटैच कर लेंगे सेंटर में और यहीं से हम नेक के लिए राउंड शेप में सिलाई लगा लेंगे। जो बुकरम है उसके साथ साथ ही सिलाई लगानी है, उसके ऊपर नहीं लगानी है आपको। तो इस तरीके से पूरे राउंड में आपको सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लिया है। एक पैर का मार्जिन रखते हुए सेंटर वाले कपड़े को निकाल देना है आपको और पूरे ही नेक पर छोटे छोटे से आपको कट लगा लेना है फिनिशिंग के लिए। अब इसे हम इस तरफ़ फोल्ड कर देंगे। तो देखिए हमने इसे फोल्ड कर दिया है। अब फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे ऊपर की तरफ़। आप चाहें तो इस पर तुरपाई भी कर सकते हैं।
अब देखिए हमें नेक को बराबर करके रखना है और साइड से आर्म होल्स की गोलाई देनी है। तो हम देखिए यहाँ पर हाफ़ इंच जितनी गोलाई दे देंगे। नीचे से भी बराबर कर दें और ऊपर की तरफ़ कट कर दें। तो देखिए यहाँ पर हमने आर्म होल्स की गोलाई भी इस तरीके से दे दी है। अब आपको इस पर सिलाई लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, जब भी हम Boat Neck का ब्लाउज़ बनाते हैं प्रिंसेस कट पर तो आपको इसी तरीके से आर्म होल्स की गोलाई देनी है प्रिंसेस कट वाले पार्ट पर। अब हम नीचे की तरफ़ कमर पट्टी लगा लेंगे। एक सिलाई पट्टी के ऊपर लगा लें आप और इसे इस तरीके से फोल्ड कर लें। ये देखिए, यहाँ पर अब हम लेस लगा लेंगे। तो आप चाहें तो नेक को ऐसे ही रख सकते हैं या फिर आप कोई भी लेस इस पर लगा सकते हैं जिससे कि आपका नेक बहुत ही सुंदर दिखेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे फ्रंट ब्लाउज़ की जो स्टिचिंग है वो कंप्लीट हुई है। जल्द ही मैं आपका, आपके साथ इसका बैक पार्ट का भी वीडियो शेयर करूँगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।